बॉली वूट के हीमेन धर्मेंदर का जो पूरा देवल परिवारे बहुत मिस्टीडियस सरकम्टेंसिज में रहता है धर्मेंदर की जो तो बेटियां हैं वो मीडिय से दूर रहती हैं जबकि कहा जाता है वो एक्ट्रिस बनना चाहती थी लेकिन सनी ने धर्मेंदर ने पूरी कोशिश करी फॉरेंड में सेटल करने की सनी देवल की जो वाइफ हैं पूजा देवल वो भी बहुत लंबी दूरी पर बिटेन में रहती हैं और सनी देवल के साथ दूरी करिस्ता रखती हैं ऐसी धर्मेंदर के स्ट्रेंज ब्रदर थे अजीद देवल वह भी पंजाब इंडेस्ट्री में चुपचाप कम करते रहे और बीमारी के बाद उनकी मौत हुई उनका भी धर्मेंदर वाला स्टार्डब नहीं आया और नहीं बहुत ज़्यदा साथ देखे गए इसके लावा धर्मेंदर का एक 113 परिवार है जहाँ पर हिमा माली से महरीज हुई है इसलाम निकाह को गूल करके और उनकी दो बेटिया भी है जो दोनों परिवारों के बीच में स्विच करती रहती है इस सारी मिष्ट्री में एक चीज बहुत गर्व करने वाली है कि हिमा मा नहीं है इस परिवार की मिष्ट्री है कि सब कुछ चुप-चाप होता रहता है मीडिया की नजरों से दूर सानी देवल की बेटे की मैरेज में बहुत जला सीक्रेसी मेंटेन की गई थी तो बात करते हैं हमा माली की हमा माली अपनी बुक्स यारी ब्योंड डाड ड्रीम में बहुत सारे खुलासे करती हैं और बताती हैं देवल परिवार से उनकी जो रिष्टे हैं उतने भी निगेटिव नहीं है जितने मीडिया में रिपोर्ट किया जाते हैं एक्चुली हम यह जानते हैं कि सनी देवल हमाली से नफरत करते हैं और दोनों परिवारों के बीच में अच्छी खासी दूरी है जबकि ऐसा नहीं है इस बुक में काफी जगह पर ईशा देवल ने खुद मेंशन किया है कि वो सनी बॉबी को राखी बनती हैं घर भी जाती हैं लेकिन फोटोग्राफी से दूर रहती हैं विकाट पूरा परिवार इंट्रोवार्ट है और पब्ली सिटी से बहुत दूर रहना चाहता है यहां तक दिया था उसके बाद उनको दो बेटीयां हुई यानि सास के साथ भी अच्छी त्यूनिक रही है हमाननी की इतना ही नहीं जिस सौतेले बेटे से जगड़े की बात की जाती है यानि सनी का हेमा का जो 36 का आंकड़ा बताया जाता है वो भी काफी मिश्टी जूटा है अगे सौतेले की फर्क को मिटाता है जो कि एक अच्छी परिवार की यूनिटी का सबूर थे मीडिया को लगता है निगेटिविटी फैलाना परिवार के विच में खाई पैदा करना जबकि देवल परिवार एक जूट रहता है हालंकि कभी इतना मुखर नहीं हुआ जितना वह गदर 2 के बाद हो रहा है गदर 2 के बाद तो सनी बॉबी में हिम्मत आगी उन्होंने अपनी सौतेली बैनों को गली लगाया और आने वारे टाइम में कोई बड़ी बात नहीं अपनी सौतेली मा के साथ अपनी सगी मा को लेकर भी दिवल परिवार खुल कर घूमेगा औ अधी वीडियो को लाइक करना शेयर करना कमेंट करना बिलकुल मत भूलिएगा